नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। ये हमारा रिवीजन का 27 नंबर का लेक्चर है और इससे पहले लेक्चर में हमने प्रीवियस लेक्चर में Polity, Geography और History इसकी जो रिवीजन है ये कर ली थी और आज 27 नंबर के लेक्चर में हम आज के लेक्चर में जो शेड्यूल है उसको हम रिवाइज़ करेंगे। तो प्रीवियस लेक्चर में जो हमारा History का था उसमें हमने History में क्या देखा था, History में हमने दिल्ली सल्तनत को ख़त्म कर दिया था, आज से मुगल स्टार्ट करना था। Polity में, Polity में हमने जो पार्लियामेंट वाला चैप्टर उसको देखा था और बात की जाए अगर Geography की तो उसमें हमने डेंसिटी ऑफ ओशन वाटर वो देखा था। हम Geography में हमने फंडामेंटल Geography, उसके बाद जियोमॉर्फोलॉजी, उसके बाद ओशनोग्राफी, ओशनोग्राफी चालू था हमारा, उसके हमने पहले चार चैप्टर को देख लिया है। आज पाँच नंबर का चैप्टर है रिवीजन में जिसका नाम है सैलिनिटी ऑफ वाटर। तो चलिए शुरुआत करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट करे हुए। तो सैलिनिटी ऑफ जो वाटर है इसमें हमें क्या देखना है, इसमें हमने ओशन की सैलिनिटी जो है वो क्या होती है उसको देखना है। जो सैलिनिटी में वेरिएशन है, ओशन में जो सैलिनिटी का वेरिएशन वो क्या होता है उसको देखना है। Controlling factor of salinity of ocean water, ocean के वाटर में जो कंट्रोलिंग फैक्टर है मतलब सैलिनिटी जो चेंज होती है किस चीज़ की वजह से एक तो सैलिनिटी बढ़ती है या कम होती है, कौन सी कौन सी चीज़ें सैलिनिटी को अफेक्ट करते हैं, समझ गए, वो एक देखना है हमें कंट्रोलिंग फैक्टर कौन से कौन से ऐसे। उसके बाद सॉल्ट बजट नाम का एक चीज़ होता है, वो कंसेप्ट क्या है उसको हमें देखना है। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सैलिनिटी जो इक्वेटर वाइज मतलब वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल, ये जो डिस्ट्रीब्यूशन सैलिनिटी का ये क्या होता है इसको भी देखना है। और उसके बाद standard salinity of ocean water, ocean water की जो स्टैंडर्ड सैलिनिटी इसका मेजरमेंट क्या है, कौन सा मतलब जो नंबर है वो स्टैंडर्ड सैलिनिटी हम उसको बोल सकते हैं। तो इतनी चीज़ें हमें यहाँ पे देखनी है। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं ओशन की सैलिनिटी से, मतलब इंट्रोडक्शन से। क्या होती है सैलिनिटी, देखो यहाँ पे salinity is a term use to define the total salt content of dissolve, total content of dissolve salt in sea water. Ocean का जो वाटर है, फॉर एग्जांपल एक किलो वाटर है, फॉर एक लीटर वाटर है, उसमें जितना सॉल्ट कंटेंट है उसको हम बोलेंगे उस वाटर की सैलिनिटी। और उसको कैसे कैलकुलेट किया जाता है, उसको ना एक्चुअली केजी में कैलकुलेट किया जाता है। It is calculated as amount of salt dissolve in one, uh, one kilogram, one एक हज़ार ग्राम मतलब वन के जी ऑफ सी वाटर। एक किलोग्राम ग्राम सी वाटर में एक किलोग्राम अगर वाटर लेंगे, वाटर वैसे वाटर जो है उसको क्वांटिटी जो है उसकी मेजरमेंट करने की वो लीटर होती है, बट यहाँ पे सैलिनिटी के कंसेप्ट में हम उसको किलो में करते हैं। मतलब एक के जी जो वाटर है, एक के जी वाटर में जितना, क्योंकि सॉल्ट के जी में सॉल्ट का जो होता है उसको तो हम के जी में कन्वर्ट मतलब उसको मेजरमेंट करते हैं ना के जी में, तो इसलिए जो सॉल्ट होता है एक किलो सॉल्ट में, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे इतना पानी, एक किलो पानी, एक किलो पानी में एक्चुअली जितना सॉल्ट है वो उस वाटर की सैलिनिटी हम उसको मानेंगे, समझ गया। मतलब समंदर का कोई पानी, ओशन का, आप एक किलो पानी निकाल लो, उसमें जितना सॉल्ट कंटेंट है वो उस ओशन वाटर की सैलिनिटी, समझ गए ना अभी आप। तो सैलिनिटी क्या होती है, ओशन वाटर में जितना सॉल्ट प्रेजेंट है वो उस ओशन वाटर की सैलिनिटी होती है। उसको कैलकुलेट कैसे किया जाता है, उसको एक किलो का सॉल्ट हाथ में मतलब उसको पकड़ के उसमें जितनी सैलिनिटी वो समझ लो बाकी ओशन की उतनी सैलिनिटी, समझ गए, क्योंकि सॉल्ट सैलिनिटी सेम होती है हर जगह। तो वो अभी आगे देखेंगे उसको भी सॉल्ट बजट वाले चैप्टर में। और उसको जो एक्सप्रेस किया जाता है सैलिनिटी का जो ये वो होता है पार्ट्स पर थाउजेंड, मतलब पी पी टी होता है। सैलिनिटी जो उसको जो देखा जाता है सैलिनिटी को जो मतलब चेक किया जाता है, तो सैलिनिटी को चेक करने का जो मेजरमेंट का जो फॉर्मूला है वो है पार्ट्स पर थाउजेंड। यहाँ पे देखो ये दिया हुआ है ना उसको, और उसको या उसको बोलते हैं पीपीटी। तो पार्ट्स पर थाउजेंड में सैलिनिटी को काउंट किया जाता है। तो अब तक हमने क्या क्या देखा, हमने देखा सैलिनिटी मतलब क्या होता है, ओशन वाटर में जितना सॉल्ट होता है उसको उसकी सैलिनिटी बोलते हैं। मेजरमेंट के लिए कितना होता है सैंपल, वो एक किलोग्राम का होता है। उस पर क्वेश्चन आ सकता है कि कितना ओशन वाटर कैलकुलेट करते हैं, कितने अमाउंट ऑफ सॉल्ट को लिया जाता है, डिजॉल्व <clears throat> वाटर में कितना अमाउंट ऑफ सॉल्ट को देखा, मतलब it is called amount of salt in one, one मतलब एक थाउजेंड के जी, वन थाउजेंड ग्राम या वन के जी ऑफ सी वाटर, एक किलो सी वाटर में जितना अमाउंट ऑफ सॉल्ट है वो उस वाटर की सैलिनिटी ऐसा काउंट कहते हैं। तो वो कुछ पूछेंगे कितना लेते हैं, एक लीटर लेते हैं या एक किलो एक के जी लेते हैं, कितना लेते हैं, तो एक के जी, इस पर क्वेश्चन होता है सैलिनिटी क्या, उस पर दूसरे क्वेश्चन, दो क्वेश्चन हो गए। और तीसरा क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट है कि सैलिनिटी को किस में मेजर किया जाता है, salinity of ocean water kilo में होती है या समय ग्राम में होती है, किस में होती है, तो वो पीपीटी में होती है, पार्ट्स पर थाउजेंड में होती है। तो एक बार इस पर क्वेश्चन में आया कि पीपीटी जो होता है सैलिनिटी जिसमें मेजर किया जाती है, इसका लॉन्ग फॉर्म क्या है, तो लॉन्ग फॉर्म पे भी क्वेश्चन आता है, तो उसका लॉन्ग फॉर्म है पार्ट्स पर थाउजेंड और पीपीटी, समझ गए। और जो ब्रैकिश वाटर होता है, ब्रैकिश वाटर पता है आपको क्या होता है, जो देखो मैंग्रोव जो होते हैं ना, ऐसी जगह जैसे केरला है या वेस्ट बंगाल में सुंदरबनी, जहाँ पे बहुत ज़्यादा मतलब डेजर्ट, डेजर्ट नहीं, वहाँ पे जो फॉरेस्ट टाइप है, मतलब पानी में थोड़े पेड़ पौधे, कोस्ट लाइन के साइड में बहुत ज़्यादा पेड़ पौधे और कुछ जो पार्ट है कोस्ट लाइन का वो पानी में, आपको पता होगा जो वेस्ट बंगाल में जो सुंदरबन है वो वैसा है। तो वो जो वाटर होता है उसको ब्रैकिश वाटर बोलते हैं, वो वहाँ पे सैलिनिटी बहुत होती है। देखो सैलिनिटी आप कितना, ये जो सैलिनिटी ट्वेंटी फोर पॉइंट सेवन ये has been considered as the upper limit of demarcate, deca demarcate as a brackish water. मतलब जो समंदर का जो कोस्टल एरिया होता है जहाँ पे 24.7 जो सैलिनिटी होती है उसकी, उसको ऐसा वो अपर लिमिट है और उसको ब्रैकिश वाटर बोला जाता है, समझ गए। उसको वो तो इतना कुछ काम का नहीं। अब यहाँ पे देखो इस पर भी क्वेश्चन आती है कि हमने तो देख लिया कि वन के जी ऑफ वाटर में जितना सॉल्ट है उसको उस वाटर की सैलिनिटी माना जाएगा, बट भाई साहब जो सॉल्ट है मतलब कैल्शियम का, हम उसको क्या बोलते हैं सॉल्ट को, सॉल्ट जो होता है उसमें क्या क्या कंटेंट होते हैं, तो सॉल्ट में बाकी सारी चीज, काफ़ी चीज़ें होती है, समझ रहेगा सोडियम होता है, क्लोर, सोडियम क्लोराइड जो होता है उसके साथ बाकी भी चीज़ें होती हैं, सिर्फ सो, सोडियम क्लोराइड नहीं होता, हम बोलते हैं ना N S C L sodium chloride मतलब क्या सॉल्ट, तो सॉल्ट में बाकी भी चीज़ें होती हैं। तो क्या होता है डिजॉल्व सॉल्ट जो होता है सी वाटर में, gram of salt पर के जी ऑफ वाटर, उसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं, अगर एक के जी में अगर मतलब एक के जी अगर ये सॉल्ट है तो उसमें क्या क्या चीज़ें होती है, कितना परसेंट होता है, देखो यहाँ पे क्लोरीन होता है सबसे ज़्यादा, वो होता है एटीन पॉइंट नाइन्टी सेवन, सोडियम होता है दस पॉइंट फोर्टी सेवन, उसके बाद सल्फेट होता है two point sixty five, magnesium होता है वन पॉइंट ट्वेंटी एट, कैल्शियम होता है जीरो पॉइंट फोर्टी वन और पोटेशियम होता है जीरो पॉइंट थर्टी एट। ऐसे इतना परसेंट मतलब इतना क्वांटिटी होता है टोटल सॉल्ट की, समझ गए। और share of different salt in is shown above, मतलब सोडियम क्लोराइड जो होता है वो होता है सेवेंटी सेवन परसेंट, मैग्नीशियम क्लोराइड होता है टेन पॉइंट, मतलब इतना होता है। इसको तो कुछ याद रखने की जरूरत नहीं पड़ी, ये आप याद रखो कि जो हम बोलते हैं ना सॉल्ट में क्या क्या होता है, एन एस सी एल या जो चीज़ें होती हैं, तो उसमें क्लोराइड सबसे ज़्यादा होता है, उसके बाद सोडियम होता है, उसके बाद सल्फेट होता है। इतना डिटेल में तो क्वेश्चन पूछेंगे नहीं, बट यूपीएससी का कोई भरोसा नहीं, कुछ भी पूछ सकते हैं, इसलिए हमें प्रिपेयर रहना चाहिए। तो ओशन की सैलिनिटी हमने इस तरीके से हमने देख ली। अब हमें देखना है वेरिएशन। हमने यहाँ तक देख लिया कि जो ओशन के वाटर में जो सॉल्ट कंटेंट होता है उससे हम उसकी सैलिनिटी डिसाइड कर सकते हैं, और वो उसका जो डिसाइड करने कैलकुलेट कैलकुलेट करने के लिए वन के जी को हम एज ए सैंपल लेते हैं, और उसका जो काउंट है वो होता है पीपीटी में, उसका जो काउंट किया जाता है सैलिनिटी जो है उसको पीपीटी में पार्ट्स पर थाउजेंड ऐसा उसको कैलकुलेट किया जाता है। अब हमें वेरिएशन देखना है, जो सैलिनिटी वो वेरिएशन कैसा होता है सैलिनिटी में, मतलब कुछ जो हमने आपने सुना होगा कुछ ऐसी जगह होती है जैसे लैंड लॉक सी होता है, वहाँ पे हम बोलते हैं कि ऐसा ऐसा ओशन है, लैंड लॉक ओशन है, वहाँ पे सैलिनिटी बहुत ज़्यादा है। कुछ जो ओपन ओशन है उसकी सैलिनिटी कम होती है, कुछ जगह ज़्यादा होता है सैलिनिटी, कुछ जगह कम होती है। एक ही वाटर अगर पूरा एक, जैसे कि एक ओशन है, एक ओशन की सारी सैलिनिटी सेम हो गया, एक जगह ऐसे मतलब एक जो टोटल ओशन है ना, फॉर एग्जाम्पल ये पूरा पूरा लैंड मास है ऐसे, समझ रहे क्या, और इसमें बीच में इतना एक ओशन है, तो ये ओशन का इस साइड से आप पानी उठाओ या इस साइड से उठाओ या इस साइड से उठाओ, उसकी सैलिनिटी सेम होगी, बट उसके साइड में देखो यहाँ पे कोई ओशन दूसरा, यहाँ पे तीसरा है, इनमें डिफरेंस होगा सैलिनिटी में, ये टच नहीं ना एक दूसरे को, कनेक्टेड नहीं ना, बट ये पूरा ओशन का जो पानी उसमें कोई डिफरेंस नहीं होगा, किसी भी पार्ट का आप सैलिनिटी उठाओ सैलिनिटी सेम होती है, समझ गए, बस अलग अलग ओशन के अलग अलग होगी। तो ये जो वेरिएशन होता है सैलिनिटी का, ये क्यों होता है, देखो तो हमें यही देखना है वेरिएशन ऑफ सैलिनिटी। तो वो pattern of variation of salinity वो हम देखेंगे। पैटर्न में दो चीज़ें, एक तो इक्वेटर वाइज, जैसे इक्वेटर यहाँ पे ये जीरो है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है तेईस पे, तेईस आप पे, और तेईस आप नीचे क्या है कैप्रिकॉन है, और यहाँ पे पोल से नाइन्टी पे, यहाँ पे नॉर्दर्न पोल, यहाँ पे सदर्न पोल नीचे, उनके नाइन्टी नाइन्टी पे। अब ये जो इक्वेटर है हमने देखा था यहाँ पे सबसे ज़्यादा सनलाइट आती है, समझिए इक्वेटर पे, इसलिए यहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा होता है। अब यहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा होता है तो क्या होता है, इवापोरेशन ज़्यादा होता है, इवापोरेशन ज़्यादा होगा तो क्या होगा, जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे सौ लीटर पानी और दिन भर में क्या होगा बीस लीटर उठ जाएगा तो अस्सी लीटर, सॉल्ट तो उतना ही था। अब अगर सौ लीटर पानी में सौ लीटर पानी था उसमें सॉल्ट था कितना, फॉर एग्जाम्पल तीस के जी था। अब इवापोरेशन की वजह से क्या हुआ, पानी कम हो गया ना, इवापोरेशन होगा उसका ऑफकोर्स टेम्परेचर की वजह से, तो पानी हो जाएगा अस्सी लीटर और सॉल्ट कितना है उतना ही, तो सैलिनिटी बढ़ी या कम होगी, तो सैलिनिटी बढ़ गई ना भाई साहब, क्योंकि सौ सौ लीटर में तीस थी, अब अस्सी लीटर में तीस है, इसका मतलब क्या हो गया, अब अस्सी के हिसाब से मतलब अगर इसका सौ बनना जाए तो सैलिनिटी तो फोर्टी परसेंट हो गई, तो सैलिनिटी बढ़ गई। इसका मतलब इक्वेटर के पास जो सैलिनिटी है वो ज़्यादा होती है, क्योंकि वहाँ पे टेम्परेचर होने की वजह से डेली सैलिनिटी वहाँ पे बढ़ती है। और अगर इक्वेटर से आप पोल की तरफ जाओ वहाँ पे ठंडा है, वहाँ पे इवापोरेशन नहीं होगा, तो वहाँ जो पानी जितना है, पानी फॉर एग्जाम्पल सौ लीटर में तीस सैलिनिटी थी, इवापोरेशन हुआ ही नहीं, सौ का सौ लीटर रह गया और पानी तो फिर सैलिनिटी उतनी रहेगी, समझ गए आप। तो इक्वेटर वाइज वेरिएशन आता है सैलिनिटी में, तो ये एक पैटर्न हम देख रहे हैं वेरिएशन। उसके बाद हेमिस्फीयर वाइज, अब जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है, अब यहाँ पे देखिए, ये यहाँ पे जीरो है, ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्या है, यहाँ पे ये नॉर्थ अमेरिका है पूरा पूरा, समझ रहे क्या, ये नॉर्थ अमेरिका कंटिनेंट है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, यहाँ पे मैक्सिको वगैरह है, यहाँ पे यूरोप है, ये एशिया है, यहाँ पे ये अफ्रीका है, और यहाँ पे नीचे सदर्न हेमिस्फीयर में सिर्फ साउथ अमेरिका और यहाँ पे अफ्री ऑस्ट्रेलिया है, और यहाँ पे थोड़ा बहुत अफ्रीका है। तो अगर हम देखेंगे ना नॉर्थ हेमिस्फीयर, ये यहाँ पे zero equator, north hemisphere northern hemisphere में क्या है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में लैंड मास ज़्यादा है। टोटल अगर नॉर्दर्न हेमिस्फीयर का टोटल अगर एरिया सौ परसेंट है तो उसमें से लगभग सेवेंटी परसेंट क्या है लैंड है और तीस परसेंट पानी। बट वैसे अगर सदर्न हेमिस्फीयर का देखा जाए तो अगर सौ परसेंट एरिया है टोटल, तो इसमें सौ परसेंट में ना एक्चुअली साठ परसेंट पानी समझ गए? और चालीस परसेंट ही क्या है, लैंड है। तो आप मुझे बताओ, अगर ऊपर सत्तर परसेंट लैंड है, तीस परसेंट पानी, तो लैंड ज़्यादा है तो पानी कम है, इसका वजह से क्या होगा, पानी कम है तो वो ज़्यादा गर्म होगा, कम पानी ना, कम पानी ज़्यादा गर्म होगा तो ज़्यादा इवापोरेशन होगा, तो साल्ट वहाँ पे ज़्यादा होगा। नीचे क्या है, नीचे पानी ज़्यादा है, लैंड कम है, पानी ज़्यादा है तो वो गर्म एक लेवल के बाद ज़्यादा होगा नहीं इसके ऊपर वाले के कंपेरिजन में, तो वहाँ पे ज़्यादा इवापोरेशन होगा नहीं, तो वहाँ पे सैलिनिटी कम होगी, समझ गए। तो सेम हेमिस्फीयर अगर वाइज हम देखेंगे तो नॉर्थ नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है ना, वहाँ पे ज़्यादा टेम्परेचर होता है, सदर्न हेमिस्फीयर में कम टेम्परेचर होगा, क्योंकि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में लैंड मास ज़्यादा है, इधर लैंड मास कम है, तो यहाँ पे भी कम होगा ज़्यादा होगा जो भी होगा, पर होगा ना कुछ ना कुछ तो चेंज। तो इक्वेटर वाइज अगर हम देखते हैं तो इक्वेटर वाइज, इक्वेटर से अगर ऊपर जाओगे सैलिनिटी कम होती है, हेमिस्फीयर वाइज आप देखोगे नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ज़्यादा सैलिनिटी इसमें कम है, समझ गए। तो ये हमने pattern in variation of salinity इसमें देख लिया हमने पैटर्न में इक्वेटर वाइज और हेमिस्फीयर वाइज। अब हम लोकल वेरिएशन देखते हैं, ये तो हमने पूरा पैटर्न देखा वर्ल्ड वाइज अर्थ का। अब हम लोकल वेरिएशन देखते हैं। अब अगर लोकल वेरिएशन की बात करते हैं तो अब लोकल वेरिएशन में क्या आता है, सबसे पहले क्या है, ओशन करंट। अब देखो ओशन करंट जो चीज़ है ना, ओशन करंट क्या करते हैं, एक जगह से जैसे ये हमारा पूरा ये इक्वेटर है, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे गर्म वाटर है, यहाँ पे पोल के पास कम वाटर है, यहाँ से जो करंट जाती है यहाँ पे, समझ रहे हैं, इक्वेटर से नदर्न साइड, वो गर्म पानी को यहाँ पे लेके जाते हैं, ठंडे में मिला देते हैं, और इधर से जो घूम के आते करंट, ठंडे को यहाँ पे गर्म को लेके आते हैं वापस यहाँ पे, यहाँ पे ठंडे को गर्म कर देते हैं, गर्म को ठंडा कर देते हैं, ओशन कोल्ड ओशन करंट यहाँ से आते हैं और यहाँ पे जो गर्म पानी इसको ठंडा कर देते हैं, और इक्वेटर से जो ओशन करंट जाते हैं पोल की तरफ वो गर्म होते हैं और वो ऊपर यहाँ जाके ठंडे पानी को गर्म कर देते हैं। तो ठंडा गर्म होगा तो क्या होगा, ये ऑपरेशन उसमें इफेक्ट हो जाएगा, उसकी वजह से सैलिनिटी को इफेक्ट होता है। तो ओशन करंट की वजह से भी इफेक्ट होता है सैलिनिटी को। एनक्लोज की सी और ओपन सी मैं बताता हूँ आपको, देखो मैंने जैसे बताया आपको टोटल लैंड मास इतना, यहाँ पे ओपन सी जैसे पैसिफिक ओशन है पूरा, समझिए क्या, तो ये बहुत बड़ा है पैसिफिक ओशन, और इधर एक छोटा सा सी लैंड क्लोज सी, मतलब क्लोज क्लोज सी, मतलब समझ रहे लैंड लॉक सी है, क्लोज ओशन ही, जैसे कि कैस्पियन ओशन, इसमें जो पानी एग्जाम्पल मान लो ये सौ लीटर पानी और पैसिफिक ओशन है उसमें डायरेक्ट एक लाख लीटर पानी, ये बहुत बड़ा है ना, ये बहुत छोटा है। अब मुझे बताओ एक लाख लीटर वाला पानी गर्म ज़्यादा होगा या एक हज़ार, मतलब ये एक हज़ार लीटर वाला गर्म होगा, एक हज़ार वाला जल्दी गर्म होगा, गर्म होगा तो ये ऑपरेशन ज़्यादा होगा, तो सन ये ऑपरेशन होगा मतलब क्या, एक हज़ार लीटर में फॉर एग्जाम्पल ऐसे मान लो कि सौ किलो यहाँ पे सैलिनिटी था, सौ लीटर सॉल्ट था इसमें, अब ये ऑपरेशन होगा तो ये नौ सौ होगा, आठ सौ हो जाएगा, सॉल्ट तो उतना ही रहेगा, तो इसकी वजह से सैलिनिटी इसकी ज़्यादा होगी। और इसमें एक हज़ार लीटर, इसमें मतलब एक लाख लीटर या इसमें रहेगा दस लाख लीटर पानी होगा, उसमें एक लेवल के बाद ये ऑपरेशन नहीं होगा, होगा ये ऑपरेशन ज़्यादा होगा, इसके कंटेंट में ज़्यादा होगा, एक लाख हो गया फॉर एग्जाम्पल, समझ रहे क्या, पर, पर वो पचास पचास साठ लाख अगर लीटर पानी होगा उसमें से एक लाख होता है तो इतना कुछ ज़्यादा होता नहीं। तो ओवरऑल देखा जाए तो इनक्लोज सी की जो सैलिनिटी वो ज़्यादा होती है ओपन सी से, क्योंकि ओपन सी में पानी ज़्यादा होने के कारण एक लेवल के बाद ये ऑपरेशन नहीं हो पाता, होता है ये ऑपरेशन, पर टोटल अगर निकाला जाए तो वहाँ पे सैलिनिटी को, सैलिनिटी भी उसकी मतलब बढ़ जाती है, पर इतनी नहीं बढ़ती जितनी ओपन सी में बढ़ती। ये चीज़ आप देख सकते हैं क्योंकि वहाँ पे क्लोज सी जो होते हैं, क्लोज सी जो है ना, क्लोज सी के कंपेरिजन में ओपन सी जो है ना उसमें सैलिनिटी इतनी ज़्यादा नहीं होती, क्लोज सी में ज़्यादा होती है, क्योंकि वहाँ पे पानी कम है और ये ऑपरेशन ज़्यादा होता है।
उसके बाद large influence of inflow of large rivers. अब जैसे अभी मैं आपको बताता हूँ, ये हमारा इंडिया है, इंडिया में यहाँ पे क्या है, बे ऑफ बंगाल है, ये बे ऑफ बंगाल यहाँ पे, यहाँ पे इंडियन ओशन है, बराबर है ना। तो बे ऑफ बंगाल जो है, अब यहाँ पे सैलिनिटी आप मैं बताता हूँ, यहाँ से गंगा रिवर आती है, इधर मतलब पानी आता है गंगा रिवर का, ब्रह्मपुत्र रिवर का पानी आता है, नर्मदा, मतलब काफ़ी रिवर जो है बाकी महानदी का पानी आता है। तो ये जो रिवर्स है ना अलग अलग, समझ रहे हैं, ये गोदावरी रिवर का, बे ऑफ बंगाल में कम से कम सात आठ रिवर आके, सात आठ रिवर का पानी आता है। और वो रिवर का पानी कौन सा होता है, फ्रेश वाटर होता है, वो वो सालाइन वाटर नहीं होता। अब मुझे बताओ यहाँ पे जो टोटल पानी था, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हज़ार लीटर पानी था गंगा इधर बे ऑफ बंगाल में, एग्जाम्पल मान लो, और वहाँ पे सॉल्ट कितना था हज़ार लीटर में, दो सौ लीटर, दो सौ किलो सॉल्ट था। अब वहाँ पे पानी आ गया, कौन सा, इंडिया से पानी आ गया ये रिवर का, अलग अलग रिवर का, और पानी कितना आ गया वो हज़ार लीटर पहले पानी था, दो सौ किलो उसमें सॉल्ट था एग्जाम्पल। अब उसमें इतने सात आठ रिवर का पानी आ गया, अब हज़ार का कितना हो गया, दो हज़ार लीटर पानी हो गया उधर। और सॉल्ट इन, इन, इनमें से कुछ मतलब कुछ रिवर सॉल्ट लेके आए थे क्या, बिल्कुल नहीं। तो हज़ार लीटर में जो दो सौ लीटर मतलब दो सौ किलो सॉल्ट था, मतलब लगभग कितना इसका बीस परसेंट सॉल्ट था, अब वो हज़ार डबल हो गया वो, मतलब जो सौ परसेंट में बीस लीटर बीस परसेंट पहले सॉल्ट था, अब सौ का दो सौ हो चुका है, अब मतलब कितना हो गया, दस परसेंट ही हो गया वो। तो सैलिनिटी बढ़ी या कम होगी, तो सैलिनिटी घट गई। जो सौ लीटर में पहले बीस लीटर अगर फॉर एग्जांपल मतलब बीस परसेंट सौ लीटर के मतलब सौ लीटर अगर पानी था ओशन में, तो उसमें बीस लीटर पहले अगर सैलिनिटी थी, बीस किलो अगर उसमें सॉल्ट था, अब वो सौ का दो सौ लीटर हो गया क्योंकि ऊपर से पानी है, पर सॉल्ट थोड़ी बड़ा है, सॉल्ट तो उतना ही है, समझ रहे का, सौ के बीस मतलब इसका कितना हो गया दस परसेंट। तो ये जो अलग अलग रिवर है, ये जो पानी लेके आती है उसमें डालती है, उसकी वजह से सैलिनिटी बढ़ती है घट जाती है, उससे सैलिनिटी घट जाती है, समझ गए। और ग्लेशियर, ग्लेशियर पिघलता है, ग्लेशियर में सॉल्ट बिल्ट कुछ होता नहीं, ग्लेशियर का पानी जाके बाद में रिवर के तो समंदर में जाता है, तो उसके वजह से भी सैलिनिटी कम ज़्यादा होती है। तो समझ गया हम, तो हमने एकदम डिटेल में देख लिया यहाँ पे कि जो वेरिएशन है सैलिनिटी में ये क्या क्या होता है, ये इसको हमने समझ लिया, ताकि आप क्वेश्चन अच्छे से टिक कर सकते हो, मतलब इमेजिनेशन करके आप, आपको पता चल गया कंसेप्चुअल क्लैरिटी जो होती है वो सैलिनिटी की वेरिएशन क्या होता है वो हमने यहाँ पे देख लिया। अब उसके बाद अभी ये जो चीज़ें देखी ना वही यहाँ पे दी हुई, controlling factor of salinity of ocean water, क्या क्या ओशन करंट मैंने अभी बताया आपको, ओशन करंट ठंडा गर्म उसके वजह से सैलिनिटी कम ज़्यादा होती है। इवापोरेशन, इवापोरेशन मैंने बता दिया, ओशन का जो वाटर है उसका अगर इवापोरेशन होता है टेम्परेचर की वजह से तो क्या हो जाएगा, टेम्परेचर इवापोरेशन होगा, सैलिनिटी बढ़ जाएगी। उसके बाद प्रिसिपिटेशन, बारिश होगी, बारिश में कोई सॉल्ट वाटर होता नहीं, तो बारिश होगी तो समंदर का जो पानी उसमें फ्रेश वाटर मिल जाएगा, सैलिनिटी घट जाएगी। इन्फ्लक्स ऑफ रिवर मैंने जैसे बताया आपको, अलग अलग जो रिवर है जो फ्रेश वाटर लेके आती और ओशन में जाके अपना पानी डालती फ्रेश वाटर का, उसकी वजह से ओशन की सैलिनिटी क्या हो जाती है, घट जाती है। Atmospheric pressure and wind direction, wind direction और एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वजह से बारिश वारिश ये चीज़ आती है, तो ये इनडायरेक्टली ये भी इफेक्ट करती है सैलिनिटी को। उसके बाद circulation of ocean water, ocean water मतलब क्या, ओशन करंट, वही सर्कुलेशन मतलब क्या, ओशन वाटर जो सर्कुलेट होता है, ठंडा पानी आता है गर्म की तरफ, उसको गर्म कर देते हैं, गर्म को ठंडा कर देते हैं, उसके वजह से क्या हो जाता है, ये इवापोरेशन वगैरह इसको इफेक्ट पड़ जाता है और उसमें जो कंट्रोलिंग मतलब उससे सैलिनिटी ये कम ज़्यादा हो जाती है। और formation of ice on surface of On sea surface. Sea surface पे जो पुतिन भाई साहब के ऊपर जो साइबेरिया नाम का चीज़ है, मतलब साइबेरिया एरिया है रशिया का, या अलग अलग जगह आर्टिक सर्कल या नीचे अंटार्कटिका है, वहाँ पे जो ओशन है वो उसके ऊपर आइस कैप बन जाते हैं, उसके वजह से जो सन की जो रेज है वो नीचे नहीं जा पाते, वहाँ पे टेम्परेचर बढ़ता नहीं और सैलिनिटी जो है वैसे वैसे रहती है। तो ये चीज़ है कंट्रोलिंग फैक्टर, ये भी आपको समझ गए होंगे। आप इसको पढ़ाई करके मतलब आप अच्छे से एग्जाम में टिक कर सकते हो, आपको पता चल जाएगा कैसा भी क्वेश्चन आता है इस पर रिलेटेड, तो आप उसको इमेजिन कर, कर सकते हो, मतलब फील कर सकते हो कि अच्छा ऐसा ऐसा हो सकता है। तो ये हमने कंसेप्चुअली समझ लिया कंट्रोलिंग फैक्टर क्या होता है सैलिनिटी के। उसके बाद सॉल्ट बजट, सॉल्ट बजट क्या होता है, देखो irrespective of absolute of water the proportion of the salt remain same in the all the part of ocean. देखो ये अलग अलग ओशन जो है ना, इसमें सॉल्ट का जो बजट है ना, मतलब एक ओशन है जैसे पैसिफिक ओशन, पैसिफिक ओशन का कोई भी कोना ले लो, कोई भी मतलब एरिया ले लो, किसी भी एरिया पैसिफिक ओशन में सारा सारा जो ओशन है ना, देखो ये सारे सारे ओशन कनेक्टेड है। जैसे अटलांटिक ओशन है वो इंडियन ओशन से कनेक्टेड है, नीचे अफ्रीका से नीचे, देखो यहाँ से अटलांटिक ओशन यहाँ पे ये, ये इधर कनेक्टेड है, समझ रहे क्या, मतलब सॉरी ये अटलांटिक ओशन है, ये यहाँ पे कनेक्टेड इंडियन ओशन से, ये इधर पैसिफिक ओशन से कनेक्टेड है। तो ये क्या बोल रहे हैं, सारे जो ओशन है ना हमारे बड़े बड़े मेजर ओशन में, लैंडलॉक की बात नहीं कर रहा हूँ, बाकी जो मेजर ओशन है ना, ये मिशन का irrespective of what absolute water, मतलब उसमें कितना पानी वो मैटर नहीं करता, पर उनका जो सॉल्ट का जो प्रोपोर्शन है ना वो हर जगह सेम है। मतलब जैसे खीर है, कोई आपको खीर खानी बहुत बड़ी, इतनी बड़ी समझ रहे खीर है ये बड़ी बर्तन में, आपने ये बोल रहे कि इतनी बर्तन में जो खीर है इसकी टेस्ट सेम है, भले आप इस साइड से निकालो, जैसे हम बड़े एक बड़ा बड़ा जो बर्तन होता है, जैसे एक समय रखें ये पाँच सौ लीटर का बर्तन, इसमें हमने कुछ खीर बना दी, और आप जो खीर है इधर से भी निकालो तो खीर की टेस्ट तो सेम होगी ना, ऐसे थोड़ी इसमें टेस्ट मीठे आएंगे इसमें खराब आएंगे, ऐसा नहीं ना। उसको मिक्स होने के बाद क्या हो जाता है, किसी भी कोने से खीर निकालो उसकी टेस्ट सेम होती है। उसी तरह जो सॉल्ट होता है ना वो जब वाटर में मिक्स हो जाता है तो वो जो सैलिनिटी थी ओशन की, वो किसी भी जगह से आप ओशन का पानी निकालो सेम सैलिनिटी होगी, और उस चीज़ को बोलते हैं सॉल्ट बजट। समझ गए आप, उसी चीज़ को बोलते हैं सॉल्ट बजट। आगे चलते आगे क्या है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सैलिनिटी। सैलिनिटी का डिस्ट्रीब्यूशन किया जाएगा, किया जाए तो दो तरीके से होता है, एक तो होता है डिस्ट्रीब्यूशन होता है हॉरिजॉन्टल, दूसरा होता है वर्टिकल। सैलिनिटी का डिस्ट्रीब्यूशन जो होता है वो हॉरिजॉन्टल होता है, ये तो अभी आपको लग रहा होगा कि जो यहाँ पे एक पॉइंट मैं आपको याद मतलब याद उस पर फोकस करना चाहूँगा, जो है कि जो सैलिनिटी वो सबसे ज़्यादा सैलिनिटी कहाँ पे होती है, इक्वेटर के पास होती है, ट्रॉपिक के पास होती है, या नीचे होती है पोल के पास। तो सबसे ज़्यादा अगर सैलिनिटी की बात की हाई सैलिनिटी वो इक्वेटर के पास नहीं होती, क्योंकि इक्वेटर के पास टेक्निकली वहाँ होनी चाहिए, पर वहाँ पे रेनफॉल ज़्यादा होता है, मैंने जैसे बताया था आपको इक्वेटर के पास, तो उसके वजह से क्या होता है, वो रेनफॉल होने की वजह से डेली वहाँ पे बारिश होती है, तो डेली फ्रेश वाटर ऐड हो जाता है, तो कितने भी सैलिनिटी बढ़ जाए तो डेली वो इक्वल हो जाता है। इसके इसलिए जो सबसे ज़्यादा सैलिनिटी होती है ना वो ट्रॉपिक्स के पास होती है, क्योंकि ट्रॉपिक्स के पास जैसे अभी हम ट्रॉपिक्स में होते हैं, हमारे यहाँ पे साल भर में साल भर थोड़ी बारिश आती है, इक्वेटर के जो एरिया है वहाँ पे साल भर बारिश आती है, हमारे यहाँ पे सिर्फ मानसून में आती है। वैसे अलग अलग ट्रॉपिक्स के एरिया में अलग अलग सीजन में बारिश आती है, इसलिए सबसे ज़्यादा जो सैलिनिटी होती है ना वो ट्रॉपिक्स पर होती है, ना कि इक्वेटर पर होती है। इस चीज़ को या, याद रखिए। और अगर बात की जाए डिस्ट्रीब्यूशन की सैलिनिटी की, तो एक तो हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन होता है या वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन, दो टाइप से हम इसको सैलिनिटी को डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं।
अब हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन की अगर बात की जाए तो हम उसको कैलकुलेट कर सकते हैं इक्वेटर वाइज। देखो जैसे अभी हमारा ये क्या है, ये हमारा इक्वेटर है। अगर सैलिनिटी जो है वो इक्वेटर से जैसे पोल तक की तरफ जाएंगे वो डिक्रीज हो जाएंगे। जैसे मैंने बताया यहाँ पे सैलिनिटी ज़्यादा होती है इक्वेटर के पास, ट्रॉपिक के पास उससे ज़्यादा होती है क्योंकि वहाँ पे डेली बारिश नहीं होती। तो जैसे इधर से नीचे से नीचे चल जाओ आप पोल की तरफ, नीचे सदर्न हेमिस्फीयर में जाओ जीरो मतलब पोल की तरफ, सदर्न पोल की तरफ, या नॉर्थ नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जाओ नॉर्दर्न पोल की तरफ, वहाँ पे जैसे जाओगे आप सैलिनिटी कम होती होती जाएगी, समझ गए। और the salinity from the open ocean ranges from कितना थर्टी थ्री से लेके थर्टी सेवन पीपीटी होती है वो सैलिनिटी, समझ गए आप, ओपन ओशन में। तो ये क्या बोल रही है यहाँ पे कि जैसे आप इक्वेटर से पोल की तरफ जाओगे सैलिनिटी घटती जाएगी, तो हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन इक्वेटर वाइज है और इक्वेटर से पोल तक जाओगे आप तो वो सैलिनिटी घट जाएगी। और वर्टिकल बात की जाए तो डेप्थ वाइज, जैसे आप समंदर के नीचे जाओगे वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सैलिनिटी ये हम चेक कैसे करेंगे समंदर के डेप्थ वाइज। तो ओशन के अब नीचे जाओगे आप तो सैलिनिटी डिक्रीजेज विद डेप्थ, जैसे जितना नीचे नीचे जाओगे आप सैलिनिटी कम हो जाएगी। आपको तो लगेगा कि भाई साहब उधर तो सॉल्ट होता है, सॉल्ट तो नीचे होता है, फिर सॉल्ट तो नीचे जमता होगा ना, तो नीचे सैलिनिटी ज़्यादा होगी, वैसा नहीं होता। ओशन का ऊपर का जो सरफेस है ना, सी सरफेस लेवल जो है ना, वहाँ पे टेम्परेचर की वजह से इवापोरेशन होता है, पानी इवापोरेशन ज़्यादा होता है तो पानी कम होता रहता है। तो जैसे ऊपर वाला पानी ना उधर ज़्यादा सैलिनिटी होती, नीचे नहीं होती। तो जैसे ऊपर से नीचे जाओ सैलिनिटी घटती जाएंगी। और इक्वेटर मतलब अगर हॉरिजॉन्टल बात की जाए डिस्ट्रीब्यूशन की, तो जैसे इक्वेटर से आप पोल की तरफ जाओ तो सैलिनिटी क्या हो जाएंगी, कम कम होती जाएंगी। और डेप्थ वाइज अगर वर्टिकल बात की जाए डेप्थ वाइज, तो जैसे ओशन के अंदर नीचे जाओ तो ऊपर से नीचे जाओगे आप सैलिनिटी कम होती जाएगी, समझ गए। इक्वेटर से पोल तक सैलिनिटी कम होती जाएगी और डेप्थ वाइज अगर किया जाए ऊपर से नीचे जाएंगे आप सैलिनिटी डेप्थ, जैसे salinity decrease with depth, depth के हिसाब से नीचे जाओगे सैलिनिटी डिक्रीज हो जाएंगी। तो इस तरीके से हमने डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सैलिनिटी जो है वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल इस दोनों चीज़ को भी देख लिया। आगे चलते हैं, आगे क्या है, लास्ट टॉपिक बचा है, ये standard salinity of ocean water. Ocean water की जो स्टैंडर्ड सैलिनिटी वो क्या है। अब स्टैंडर्ड सैलिनिटी ऑफ ओशन वाटर ना, मैंने जैसे बताया ना आपको पीपीटी में सैलिनिटी काउंट होती है, तो ये जो जोग्राफर्स या मतलब जो भी समझ रहेगा ओशन की जो पढ़ाई करने वाले लोग जो है उन्होंने काउंट किया है और उन्होंने ऐसा डिसाइड किया कि thirty five P thirty five point पाँच जो है ना वो अटलांटिक ओशन की सैलिनिटी कितनी, thirty point thirty five point five P P T ये जो है अटलांटिक ओशन जो है इसकी सैलिनिटी। और इन्होंने बोला कि ये standard salinity of ocean water ये होगी तो समझा जाएगा कि स्टैंडर्ड है, इससे कम होगी तो समझा जाएगा सैलिनिटी कम है, इससे ज़्यादा होगी तो बताया जाएगा सैलिनिटी ज़्यादा है, समझ गए। तो क्वेश्चन आएगा कि सैलिनिटी किस में काउंट की जाती है सबसे पहले, तो पार्ट्स पर थाउजेंड में पीपीटी में काउंट की जाती है। Standard salinity of ocean water कौन सी कितनी है, तो थर्टी फाइव पॉइंट पाँच पीपीटी है। और यह सभी क्वेश्चन आ सकता है कि standard salinity of ocean water जो है वो कौन से ओशन से रिलेटेड ली गई, कितना है वो भी नहीं पूछेंगे, कौन से ओशन की सैलिनिटी ये standard salinity of ocean water इसको ऐसे कंसिडर किया गया है। तो अटलांटिक ओशन की जो सैलिनिटी, ये अटलांटिक ओशन की जो सैलिनिटी उसको standard salinity of ocean water माना गया है, वो थर्टी फाइव पॉइंट पाँच है।
अब यहाँ तक तो हमने देख लिया। अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन एक आता है कि अरेबियन सी की सैलिनिटी ज़्यादा या बे ऑफ बंगाल की सैलिनिटी ज़्यादा है। देखो जैसे मैंने बताया बे ऑफ बंगाल में क्या होता है, काफ़ी रिवर्स आती है, गंगा यमुना, समझ गए, ये गोदावरी वगैरह, कृष्णा वगैरह, ये सारी रिवर जाती है और उधर जाके अपना वाटर डिपॉजिट करती है, किसमें, बे ऑफ बंगाल में। इसलिए फ्रेश वाटर वहाँ पे ज़्यादा ऐड होता है। और अरेबियन सी में देखा जाए तो एक दो रिवर जाके डिपॉजिट करती है और वो भी उसमें इतना कुछ खास पानी होता नहीं, इसलिए अरेबियन सी जो है हमारा इंडियन ओशन का जो margin sea Arabian ocean, Arabian ocean की सैलिनिटी बे ऑफ बंगाल से ज़्यादा है। ये क्वेश्चन आता है, इस पर आपने टिक कर लिया। उसके बाद ओशन की जो वाट जो है सैलिनिटी ज़्यादा होगी तो डेंसिटी ज़्यादा होगी तो सैलिनिटी ज़्यादा होगी, या डेंसिटी कम होगी तो सैलिनिटी ज़्यादा होगी। तो high salinity is equal to high density. आप खुद सोचो ना, सैलिनिटी मतलब डेंसिटी मतलब घनता है, तो जितना उधर सॉल्ट है उतना डेंसिटी ज़्यादा है उस वाटर की, समझ गए ना आप। हमने देखा ना कल के लेक्चर में डेंसिटी क्या होता है कि एक टोटल एरिया जो दिया होता है उसमें से जितना एरिया किसी चीज़ अगर किसी पार्टिकल ने कंट्रीब्यूट किया है तो वो बोलेंगे हम उस-, उसकी उतनी डेंसिटी। तो high salinity is equal to high density, ये क्वेश्चन हो गया आपका। 35.5 पीपीटी क्या है, standard salinity of ocean water है, वो किस क्वेश्चन के, तीसरा क्वेश्चन हो गया। चौथा अटलांटिक ओशन के, पांचवा क्वेश्चन अरेबियन ओशन की सैलिनिटी ज़्यादा है सी की आप बे ऑफ बंगाल की, तो अरेबियन सी की सबसे ज़्यादा है, समझ गए। अब यहाँ पे ये तो हमने देख लिया बेसिक सारे क्वेश्चन। अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि सबसे ज़्यादा सैलिनिटी दुनिया में किस चीज़ की, तो एक लेक है टर्की में, लेक की बात कर रहा हूँ मैं, ओशन की बात नहीं कर रहा हूँ। तो एक लेक है जिसका नाम है लेक वैन, ये टर्की में। यहाँ पे अगर आप मतलब छला मतलब उसमें जाओगे आप स्विमिंग करने के लिए तो आप अपने बिना हाथ पैर मारे ऊपर तैर जाओगे। क्यों? सैलिनिटी कितनी बताएगा, 400 पीपीटी। डेड सी, ये जॉर्डन और इसराइल के बीच में एक सी है डेड सी, इसकी सैलिनिटी कितनी, इसकी 350 है। लेक उर्मिया ये ईरान में, इसकी सैलिनिटी कितनी है, 85 से लेके 280, समझ गए। उसके बाद ग्रेट सॉल्ट लेक ये यूएसए में, इसकी वन, वन फोर्टी टू है। और रेड सी जो है इस अफ्रीका और एशिया के बीच में वो तो वहाँ पे उसकी 36 है। तो सबसे ज़्यादा सैलिनिटी जो है ना वो लेक वैन की। अगर आपको ऑप्शन में लेक वैन नहीं दिया तो उसके बाद उसके आफ्टर डेड सी या उसके बाद लेक उर्मिला। तो ये जो चीज़ है ना ये मैंने आपको नोट्स में दी थी, आप इसको एक बार पढ़ लो, समझ गया। तो इस तरीके से हमने ये जो हमारा सैलिनिटी वाला चैप्टर था उसमें हमने ओशन की salinity, variation of salinity, controlling factor जो ओशन वाटर का वो, salt budget, distribution of salinity और standard salinity of ocean water, ये सारी सारी चीज़ों को एकदम डिटेल में देख लिया। और इसी तरीके से हमने हमारा ओशनोग्राफी का जो जो चैप्टर था रिसोर्स सॉरी रिसोर्सेज एक्चुअली ये करना बाकी, ये एक्चुअली गलती से यहाँ पे आ गया। इस तरीके से हमने हमारा ये जो है सैलिनिटी ऑफ ओशन वाटर इसको हमने एकदम डिटेल में कर लिया। अब ये रिसोर्स वाला इसमें हमें रिवीजन करने क्योंकि उस पर कुछ क्वेश्चन आता नहीं, इसलिए मैंने यहाँ पे टिक करके रखा है, समझ गए। तो हमारा आज का जो ज्योग्राफी का रिवीजन है इसमें बस इतना ही। चले आगे History करने, राजपूत डायनेस्टी, राष्ट्रकूटा डायनेस्टी और चोला एम्पायर, ऐसे तीन, तीन डायनेस्टी मतलब एम्पायर देख के हमने अर्ली मिडिल इंडिया को खत्म कर दिया था, जो कि 800 से लेके 1200 तक का पार्ट था, बराबर है। और उसके बाद हमने ये जो दिल्ली सल्तनत इसको स्टार्ट कर दिया। उसमें हमने देखा था कि इंडिया में सबसे पहले अरबिक इन्वेजन हुआ था, उसके बाद तुर्किश इन्वेजन हुआ था। अरबिक इन्वेजन में सबसे पहले आया था मोहम्मद बिन कासिम जो आया था 712 ईडी में। उसके बाद 2 नंबर पे आया था मोहम्मद गजनी जो एक बार एक वो आया था 1000 ईडी में, उसने यहाँ पे लूट मार करके पैसा वैसा लूट लेके गया सोमनाथ टेम्पल वेम्पल। और तीसरा जो आया था, तीसरी बार मुस्लिम इन्वेजन जो हुआ था, दूसरा तुर्किश और तीसरा मुस्लिम इन्वेजन वो था मोहम्मद गोरी। गोरी आया था 1176 में, समझ गए, 76 में आया था गोरी। और उसने यहाँ पे आके फिर अपना थोड़ा बहुत एस्टेब्लिशमेंट चालू कर दी थी। उसका एक स्लेव था फेवरेट कुतुब बिन ऐबक, उसको उसने यहाँ पे रख दिया, पीछे जा रहा था। 1206 में सी आर रेबल्स ने उसको खचा कर दिया, उसको मरवा दिया। उसके बाद उसका जो ये था एक फेवरेट स्लेव था तुर्किश, सॉरी क्या नाम उसका, कुतुबुद्दीन ऐबक, उसने बोला कि आज, आज से अपन ही भगवान है, और उसने बोला आज से मैं दिल्ली सल्तनत का फाउंडेशन करता हूँ और स्लेव डायनेस्टी आके पहले डायनेस्टी और मैं पहला राजा हूँ। ये 1206 से लेकर 1210 तक ये राजा रहा। उसके बाद उसका जो जमाई इल्तुतमिश वो आया, वो 36 साल तक था। उसके बाद उसकी बेटी आई रजिया, वो 4 साल तक थी। उसके बाद नसीरुद्दीन शाह आया, वो 20 साल तक था। उसके बाद बालबन आया, वो 20 साल तक था। ऐसे 86 तक, 1286 तक इनका राज था। उसके बाद इनका जो लास्ट ये था डायनेस्टी का मतलब राज, लास्ट राजा था, इसको मरवा दिया किसने, जलालुद्दीन खिलजी ने। और 1290 में उसने सत्ता हथिया ली और वो उसने डायनेस्टी चेंज कर दी और दिल्ली सल्तनत में दूसरी डायनेस्टी आई जिसका नाम था खिलजी डायनेस्टी। उसके बाद 1296 में उसके खुद के भतीजे ने उसको मरवा दिया जिसका नाम था यो अलाउद्दीन खिलजी, और उसने फिर हथिया ली सत्ता और 96 से लेके 1316 तक वो राजा रहा 20 साल तक। उसके बाद उसका बेटा मुबारक खिलजी आया, उसको बाद में चियाजुद्दीन खान इसने मरवा दिया। जो तुगलक था, चियाजुद्दीन खान नहीं, जंग जियाजुद्दीन तुगलक, तो तुगलक डायनेस्टी आई। उसके बाद उसका बेटा आया, क्या नाम उसका, मोहम्मद तुगलक, उसने यहाँ पे उस दिल्ली का सुल्तान बना। और 3 नंबर पे फिरोज शाह तुगलक ये आया। उसके बाद 1398 में तैमूर ने यहाँ पे इन्वेजन कर दिया था। तैमूर कौन था? तैमूर चंगेज़ खान जैसा एक जल्लाद था, उसने यहाँ पे पूरा धिंगाना कर दिया, पूरा कांड कर दिया। उसके बाद यहाँ पे क्या उस रहा, 1398 से लेकर चौदह सौ चौदह तक कोई सेंट्रल पावर नहीं थी, पूरा क्या उसमें सारा सारा था। उस चीज़ का फ़ायदा उठा के जो क्रिज खान नाम का बंदा था उसने सैयद डायनेस्टी का फाउंडेशन किया। उसके बाद उसका बेटा राजा बना, उसके बाद उसका पोता राजा बना, और पोते ने क्या कर दिया, जो बहलोल लोदी था वो बहलोल लोदी ने ये जो क्रिज खान था इसका जो बेटा था इसको हेल्प की थी जो मुल्तान जी-, जीतने के लिए, मालवा जीतने के लिए एक्चुअली। तो इसने इसको खाने खाना नाम की एक टाइटल दिया दिया था और इसके पोते ने बहलोल खान लोदी को अपना जो सारा का सारा एम्पायर है उसको सौंप दिया। और फिर यहाँ पे वापस लोदी डायनेस्टी मतलब डायनेस्टी चेंज हो गई और लास्ट में यहाँ पे डायनेस्टी आ गई थी लोदी डायनेस्टी। और ये फर्स्ट अफगानी किंग था कौन, बहलोल लोदी। उसके बाद उसका सिकंदर लोदी नाम का बेटा उसका राजा बन गया। उसके बाद लास्ट में था इब्राहिम लोदी जो थोड़ा दिमाग में लंगड़ा था, ये राजा बन गया। इसने बाबर को इन्वाइट किया था, आओ हम दो दो हाथ खेलते हैं। बाबर ने आके इसको टपका दिया और फिर दिल्ली सल्तनत खत्म हो गई और यहाँ पे क्या आ गया था, मुगल एम्पायर चालू हो गया था। तो हमने यहाँ पे लास्ट तक देखा था, इसको खत्म हो गया था। अब बाबर कैसे आया था, कैसे हराया था, वो आज हम देखने वाले हैं, समझ गए ना। हमने यहाँ तक सारा सारा देखा था, बस लोधी डायनेस्टी ने इसको हमने इसमें इतना देखा था कि ये जो था लो-, लोधी, इब्राहिम लोधी, इसने बाबर को बुलाया था और फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत में इसको हरा दिया था। अब हम एकदम बाबर के बारे में एकदम मतलब आज शुरुआत करने वाले हम मुगल एम्पायर, समझ रहे। मुगल में फिर मुगल साल 1526 से लेकर 1857 तक, जब तक वो रिवॉल्ट जो हुआ था 1857 का, कौन सा वाला, मंगल पांडे वाला, समझ गए कि अठारह सौ फिफ्टी सेवन में जो रिवॉल्ट ऑफ अठारह सौ फिफ्टी सेवन था तब तक मुगल एम्पायर था। उसके बाद मुगल एम्पायर, एम्पायर जो गद्दी वो खत्म कर दी गई थी ब्रिटिश द्वारा। तो सबसे पहले बाबर था, उसके बाद हुमायूं, उसके बाद अकबर, ये सारे सारे इतने लोगों ने यहाँ पे राज किया था। इन्होंने यहाँ पे काफ़ी चीज़ें बनवाई थी जैसे मैंने बताया था। ये भाई फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत ये इतना सिग्निफिकेंट था कि फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत ना होता या बाबर यहाँ पे नहीं आता, ना ताजमहल होता यहाँ पे, ना रेड, रेड फोर्ट होता, ना मुमताज होती, ना कुछ भी नहीं होता, समझ गए। तो ये जो सिग्निफिकेंट था ये चीज़, कौन सा बाबर का यहाँ पे आना और फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत होना। तो हमें देखना है, आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं तीसरा पार्ट हमारा इस मिडल History का, जिसका नाम है मुगल एम्पायर। अब मुगल्स कौन थे? मुगल्स ना एक्चुअली ये ना तुर्क थे, समझ रहे हैं, चंगाई मतलब चंगेज़ खान जो था ना, मैंने बताया था आपको, जो जिसको हराया था, मतलब जिसको चंगेज़ खान जो था, चंगेज़, ये जो मंगोल्स थे ऊपर से आते थे, मतलब सेंट्रल एशिया से थे, इन्होंने सीरिया वगैरह काफ़ी देश है इनको बर्बाद करके रखा था मंगोल्स ने। ये यहाँ पे इंडिया में ये जो कुतुबुद्दीन ऐबक है उसके टाइम पे मतलब 1200 से लेकर 1300 तक इनका यहाँ पे ऊपर दबदबा था पूरा सेंट्रल एशिया को इसने, सेंट्रल इंडिया नहीं सेंट्रल एशिया, सेंट्रल एशिया में इनका कब्जा था। इन्होंने इंडिया पे भी काफ़ी दो तीन बार वार किया था। तो शुरू में हमारे जो इल्तुतमिश भाई साहब थे या जो बालबन थे ये इनके सामने झुक गए थे, पर अलाउद्दीन खिलजी ने इनको पानी पिला दिया था, उनको हरा दिया था। उसी जो चंगेज़ खान के डिसेंडेंट है उनका एक, उसका एक बेटा था, उसका नाम था चंग क्या है चगाताई, उसके नाम से ये मंगोल जो थी ये चंगताई नाम मतलब चंगताई ब्रांच के मतलब चंगेज़ खान के जनरेशन वाले थे, और उसको बाद में मंगोल्स को आगे चल के क्या मुगल्स बोला जाता था, समझ गए। तो ये मुगल्स थे, ये बाबर जो था उसने यहाँ पे मुगल एम्पायर स्टार्ट कर दिया था फिर कहाँ पे इंडिया में, समझ गए। मुगल एम्पायर, मुगल नाम कहाँ से आया, क्योंकि ये मंगोल्स जो थे उनके डिसेंडेंट्स थे ये मुगल्स, और इसलिए इनका नाम मुगल हो गया था बाद में। तो इब्राहिम लोदी को हरा के एक जो विक्ट्री की थी बाबर ने यहाँ पे इब्राहिम लोदी हरा के फर्स्ट बैटल पानीपत में 1526 में, उसके बाद यहाँ पे फाउंडेशन हुआ, न्यू बिगिनिंग हुई इंडिया में, कहाँ से दिल्ली सल्तनत खत्म हो गई और मुगल एम्पायर से यहाँ पे इंडिया में नई शुरुआत हुई और यहाँ पे एम्पायर चेंज हो गया। अब मुगल एम्पायर जो था one of the greatest empire था इंडियन History में, समझ गए, क्योंकि बहुत साल तक चला था। बाबर ने पंद्रह सौ में इब्राहिम लोदी को हरा दिया था फर्स्ट बैटल पानीपत में, वहाँ से लेके ये चालू हो गया था। और अठारह सौ फिफ्टी सेवन में बहादुर शाह सेकंड, बहादुर शाह सेकंड जो था जफर, ये लास्ट रूलर था मुगल एम्पायर का अठारह सौ फिफ्टी सेवन में। उसके बाद ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के कंपनी ने इनको एक्सेल मतलब एक्सेल कर दिया, इनको इसको बर्मा भेज दिया था और उधर मरवा दिया था, फिर इसमें सीज कर दिया था मुगल एम्पायर, समझ गए। तब तक ये था, इन्होंने का बहुत बड़ा अमेजिंग इन्होंने आर्किटेक्चर यहाँ पे बनाया था इंडिया में, जैसे कि ताजमहल, समझ गए, one of the seventh wonder ये मुगलों ने बनाया था। और लगभग 300 साल तक ये मुगलों ने यहाँ पे राज किया था, कहाँ पे, इंडिया में। तो इतने राजा आए थे मुगल्स के, इतने राजा होके गए थे। सबसे पहले हमें देखना है, इतने हमें चैप्टर वाइज देखना है। बाबर देखना है जो 1526 में यहाँ, यहाँ पे आया था, वो उससे पहले भी आया था, पर 1526 में डायरेक्ट यहाँ पे वो फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत को जीत के डायरेक्ट यहाँ से यहाँ पे उसका कार्यकाल चालू हो गया था पंद्रह सौ छब्बीस लेके, पर पंद्रह सौ तीस में ये मर गया था। मैंने बताया ना, जो भी राजा आता था नया एम्पायर स्टार्ट करता था वो साला पाँच दस साल में निकल लेता था। उसके बाद उसका बेटा हुमायूं, ये 1530 से लेके शुरू में पाँच दस साल इसने राज किया, पर बाद में एक सूर्य डायनेस्टी आई थी मुगल में, एक दूसरी डायनेस्टी ने यहाँ पे राज किया था पंद्रह साल तक। उसके बाद हुमायूं वापस आया और वापस इनको हरा दिया, पंद्रह साल तक बीच में ये थे। उसके बाद हुमायूं का बेटा अकबर वो राजा बना, उसके बाद जहांगीर अकबर का बेटा, उसके बाद शाहजहां, औरंगजेब। और उसी के टाइम पे छत्रपति शिवाजी महाराज, आपने नाम सुना होगा उनका, जो उन्होंने मराठा फाउंडेशन के यहाँ पे मतलब बुनियाद रखी थी, मराठा एम्पायर यहाँ पे स्टार्ट हो गया था। तो rise of Maratha, Maratha empire कैसे बढ़ा, इतनी सारी चीज़ें हमें मुगल एम्पायर में देखनी है। तो सबसे पहले आज का जो लेक्चर है उसमें हमें ये देखना है कौन, यो यो बाबर सिंह। तो बाबर कैसे इंडिया में आए तो वो हमें देखना है, समझिए। इतने ये बेटे बेटे बाबर के, मतलब जैसे पहले बाबर था, बाबर का जो सबसे बड़ा बेटा अकबर, सॉरी हुमायूं, वो राजा बना। हुमायूं का सबसे बड़ा बेटा जो था अकबर, ये राजा बना। अकबर का बेटा बेटा जहांगीर बना, जहांगीर का बड़ा बेटा अलग ही थे, समझ रहे बाले, सबको साइड में करके शाहजहां बेटा बना। और शाहजहां के बाकी जो दारा शिकोह वगैरह इनको सबको मारवा मार के औरंगजेब राजा बना था, समझ गए। तो ये चार पांच जो राजा पहले पहले कितने बाबर से लेके बाबर, इसके बाद ये तीन और ये दो, चार और छः, ये छः तो हमें पढ़ने हैं, मतलब औरंगजेब तो पढ़ना है क्योंकि इन्होंने काफ़ी काम किए सबसे ज़्यादा, या मतलब समझ रहे क्या, एम्पायर का एक्सटेंशन हो या आर्किटेक्चर हो या आर्ट एंड कल्चर हो, सारा का सारा हमें देखना है। तो बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब, ये सारे के सारे जो राजा है ये हमें मिडिवल में देखने हैं। तो आज का जो लेक्चर हम उसमें बाबर को स्टार्ट कर रहे हैं। देखो बाबर जो था ना, ये फर्स्ट एम्पायर था, इसने मुगल, मुगल डायनेस्टी को यहाँ पे किसने स्टार्ट किया था? Foundation of Mughal dynasty by Babur. पहला मुगल डायनेस्टी का राजा कौन था? बाबर। बाबर यहाँ पे किसको हराया था? इब्राहिम लोदी को। बाबर ने इब्राहिम लोदी को कब हराया था? पंद्रह छब्बीस में। कौन सी बैटल में हराया था? फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत। हो गए पाँच छः क्वेश्चन, समझ गए। बाबर यहाँ पे जब आया था, इसने कब तक कितने साल तक रूल किया था? पंद्रह सौ छब्बीस से लेकर पंद्रह सौ तीस तक ये यहाँ पे राजा था, बहुत पावरफुल राजा था। इसने यहाँ पे फाउंडेशन किया था मुगल एम्पायर का। ये डिसेंट है, ये देखो यहाँ पे ये चीज़ कभी अकबर ने बोली नहीं, मैंने बताया ना आपको, अकबर को ये चीज़ पता थी, अकबर ने कभी नहीं बोला। बाबर जो है कौन है? बाबर अकबर का दादा है, अकबर का अज्जा, समझ गए क्या? बाबर का, बाबर अकबर का दादाजी। तो अकबर और मतलब ये सारे के सारे जो मुगल थे, मुगल थे, मुगल, ये डिसेंडेंट थे तैमूर। तैमूर कौन? तैमूर वही जल्ला थे जो नाइनटी तेरह सौ नाइन्टी एट में, तैमूर ने तेरह सौ नाइन्टी एट में इंडिया में इन्वेजन किया था पैसे के लिए, और यहाँ पे पूरा दिल्ली में बहुत बड़ा मास्कर कर दिया था, बहुत लोगों को मारवा दिया था इसने, और लूट मार करके दिल्ली को जला के चला गया था। और ये तैमूर के डिसेंडेंट थे उसके फादर के साइड से, मतलब बाबर के बाप बाप जो है ना वो तैमूर के खानदान से आते थे। और बाबर की जो माँ है वो चंगेज़ खान जो मंगोल से, जो कि वहाँ के जाके तबाही करते थे, मतलब दोनों जो विलन थे ना, चंगेज़ खान एक History का बहुत बड़ा विलन है, और दूसरा कौन है? तैमूर, ये मतलब बहुत हाई लेवल विलन है, खतरनाक, समझ का, जिसने बहुत History को बहुत लोगों को मरवा दिया था, बहुत बड़ा समझ का तबाही कर दी थी। तो ये दो जल्लाद थी, ये दो जल्लाद के बाप के साइड से को उसके तैमूर का डिसेंडेंट था वो बाबर, और माँ के साइड से इसकी माँ चंगेज़ खान के उधर उस फैमिली से थी, समझ रहे क्या। तो ये चीज़ अकबर ने, ये बाबर तो चलो ठीक है, अकबर जो ना, अकबर की इमेज बहुत बढ़िया थी, अकबर बहुत बढ़िया राजा था, बहुत अच्छा काम किया था, पर उसने इस चीज़ का कभी जल-, जिक्र नहीं किया था कि मेरा बाप है ना तैमूर के खानदान से, और मेरी माँ मतलब मेरे जो मतलब हमारे मेरा बाप जो है, दादा जो है वो तैमूर के खानदान से था, और मेरी दादी जो है चंगेज़ खान के खानदान से, क्योंकि उसको पता था तैमूर एक History का विलन है, एक जल्लाद था, और चंगेज़ खान भी एक जल्लाद था, इनका नाम यूज़ करेंगे तो मेरी इमेज खराब हो जाएगी, इसलिए इन्होंने कभी नाम नहीं लिया उसका। और बाबर का जो नाम था वो क्या था? ज़हीरुद्दीन मोहम्मद, ज़हीरुद्दीन मोहम्मद नाम था बाबर का ओरिजिनल, बट बाद में उसका नाम बाबर बन गया। देखो ये चौदह सौ नाइन्टी फोर में ये एक, एक किंगडम था फरगाना, समझ गए, वहाँ का राजा बन गया था बाबर जब उसका बाप मर गया था, ग्या-, चौदह नहीं ग्यारह साल में, जब चौदह सौ नाइन्टी फोर में बाबर जब ग्यारह साल का था तब राजा बन गया था वो, समझ गए। यहाँ पे देखिए ये जगह है वो, समझ गए, ये देखो फरगाना, ये फरगाना ये जगह है, वहाँ पे राजा बन गया था बाबर कब, जब वो ग्यारह साल का था, चौदह सौ कितने में, यहाँ पे देखिए चौदह सौ नाइन्टी फोर में ये वहाँ पे राजा बन गया था, उसके बाप को सक्सीड करके। उसका नाम था उमर शेख मिर्ज़ा, उसके बाप का नाम था, उसके डैडू का। उसके बाद दौलत खान जो था वो एक बहुत पावरफुल नोबल था पंजाब का, मैंने बताया था आपको, दौलत खान पंजाब का नोबल था। इसने इब्राहिम लोदी को, इब्राहिम लोदी का और उसकी बनती नहीं थी, तो इसने बाबर को बोला था तू आ इंडिया में अटैक कर और ये जो बाबर है इब्राहिम लोदी इसको खत्म कर दे। तो उस टाइम पे इसने ना चार बार इंडिया में आए थे, पंद्रह सौ नाइनटीन से लेकर पंद्रह सौ तेईस तक, समझ रहे, बैटल ऑफ पानीपत पंद्रह सौ छब्बीस में हुई ना, तो उसको उससे पहले चार बार ये आके अटैक किया था, पर इसका यहाँ पे दाल गली नहीं, इसको कोई मतलब समझ रहे जमा, जमा नहीं सही से। तो इसने उस टाइम पे कुछ राजपूत कुछ अपन लोगों को हराया था, यहाँ पे आया था। फिर, फिर आगे क्या हुआ देखो, सिकंदर लोदी पंद्रह सत्रह मर गया। सिकंदर लोदी बहुत बड़ा एक पावरफुल लोदी डायनेस्टी का जो था यहाँ पे चल रही थी इंडिया में, दिल्ली सल्तनत की लोदी डायनेस्टी जो चल रही थी वो उसका एम्परर था, राजा था सिकंदर लोदी, हमने देखा था इब्राहिम लोदी का बाप।
वो मर गया पंद्रह सौ सत्रह में। पॉलिटिकल सिचुएशन जो नॉर्थ वेस्ट इंडिया की जो थी वो सुटेबल थी बाबर के लिए इंडिया में एंट्री मारने के लिए, क्योंकि राजा बन गया था। और बाद में नॉर्थ वेस्ट जो इंडिया है वह सुटेबल फॉर, वही डबल हो गया, ओके। तो फिर बाद में क्या होता है, इब्राहिम लोदी जो था ये बाद में राजा बन गया सिकंदर लोदी के बाद। अब सिकंदर लोदी जो था वो एंटी हिंदू था, उसने नोबल को पटा के रखा था, तो उसके खिलाफ अगर उसके उस पर अगर बाबर अटैक कर देता तो नोबल बाबर को कभी साथ नहीं देती। वो बोलते नहीं नहीं ये बढ़िया है, अच्छा मुस्लिम रूल है। पर जो इब्राहिम लोदी आया था इसने नोबल को मारने स्टार्ट कर दिया था। ये बहुत ज़्यादा क्रूर था, इसने अपने बेटों को भी काफ़ी समय रखा क्रूरली ट्रीट करता था। तो बाबर ने क्या कर दिया, जो दौलत खान था, जो बाबर का सॉरी इसका इब्राहिम लोदी का चचेरा भाई था, इसने क्या कर दिया, इसके साथ बनता नहीं था इब्राहिम लोदी से, इसने अफगान चीफ था, गवर्नर था पंजाब का, इसने बाकी नोबल को साथ में लेके बाबर को बोला कि आ जा तू इंडिया में अटैक कर दे। अब ये बात पता चल गई इब्राहिम लोदी को कि इब्राहिम लोदी को पता चल गया कि बाबर को इन्वाइट किया किसने, ये दौलत खान ने, पंजाब का गवर्नर ने। बाबर इब्राहिम लोदी को लगा मैं हिंदुस्तान का राजा हूँ और बाबर एक कंधार, वो समझ रहे क्या कंधार मतलब क्या उस टाइम पे एकदम कच्छ टाइप एरिया, समझ रहे, जैसे उसको लगा कि मैं इंडिया का सरदार ये हूँ और ये क्या कच्छ वेज ये समय मराठवाड़ा टाइप एरिया का राजा है अफगानिस्तान, वहाँ का राजा काबुल का, ये क्या मुझे समझ घंटा मेरा कुछ उखड़ पाएगा। तो उसने बोला, उसको वापस चैलेंज कर दिया बाबर ने कि अगर तेरे में सच में तेरे गुर्दों में दम है तो आ हम दो दो हाथ खेलते। तो फिर बाबर आया था और फिर पानीपत हुआ था। तो उससे पहले क्या हुआ था, पंद्रह सौ छब्बीस में हुआ था पानीपत। उससे पहले शुरू में क्या हुआ था, जब उसने इन्वाइट किया था तो बाबर पंद्रह सौ बीस से लेकर इक्कीस में ये दो जगह इसने भीरा और सियालकोट ये कैप्चर किया था, ये ट्विन गेट था हिंदुस्तान में आने के लिए। फिर बाद में रिवॉल्ट हुआ था कंधार में, जैसे ये यहाँ पे आया इसने सियाल और भीरा को इंडिया का जो गेटवे हिंदुस्तान का, इंडिया का बॉर्डर का, उसको इसने जीत लिया। पर बाद में इसका जो राज, राज्य था कंधार अफगानिस्तान, वहाँ पे रिवॉल्ट हो गया। ये यहाँ पे आने की वजह से ये वापस रिटर्न चला गया। फिर कहाँ कंधार अपने जो एम्पायर वो गजने मतलब वहाँ पर काबुल का राजा था ना, तो अफगानिस्तान में जो एक जगह है कंधार, वहाँ पे रिवॉल्ट हो गया। बाबर को लगा मैं इधर इंडिया जीतने के चक्कर में मेरा खुद का राज्य ना हाथ से चला जाए, ये वापस इसलिए चला गया। फिर वापस आया, उसने वापस अटैक किया। फिर बाद में क्या हुआ, मैंने बताया ना, दौलत खान ने इसको एम्बेसी मतलब दौलत खान ने इसको वहाँ पे शरण दी इब्राहिम लोदी को हराने के लिए। दौलत खान ने जो गवर्नर था कहाँ का, पंजाब का। फिर जो दौलत खान था उसका बेटा था Dilawar Khan, lead by his son Dilawar Khan और दौलत खान को लेके बाबर ने यहाँ पे इंडिया में अटैक करना स्टार्ट कर दिया। उसको invited by to attack the Ibrahim Lodi, Ibrahim Lodi को हराने के इसको मिला था। Similar message from Rana Sanga. अब ये राणा संगा आप याद रखो, इसकी स्टोरी आगे। इस सिमिलर मैसेज इब्राहिम लोदी से राणा संगा एक राजपूत था, ये भी तंग आ गया था। तो जैसे दिलावर खान ने इन्वाइट किया था बाबर को, वैसे राणा संगा ने बोला बाबर भाई अगर आप आ रहे हो तो आ जाओ, सच में इसको हरा दो, हम भी आपके साथ हैं। समझ गए आप यहाँ तक। तो फिर इस तरीके से वो दिन आ गया और पंद्रह पंद्रह सौ छब्बीस में बाबर ने क्या कर दिया था, बाबर ने यहाँ पे पानीपत की लड़ाई होगी और इसको हरा दिया था इब्राहिम लोदी को। अब कैसे हराया था वो हमें देखना है। यहाँ पे देखो first battle of Panipat, question आएगा फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत किस किस में हुई थी, बाबर और Ibrahim Lodi. First battle of Panipat कब हुई थी, पंद्रह सौ छब्बीस में हुई थी। समझ गए। आगे कौन जीता था, बाबर जीता था। अब पंद्रह सौ चौबीस में क्या होता, बाबर ने लाहौर को कैप्चर कर लिया था, पर काबुल में वहाँ पे रिट्रीट हो गया, काबुल वापस चला गया था वो। After Daulat Khan governor of Ibrahim Lodi turn against him, मतलब पंद्रह सौ चौबीस तक, मतलब उससे पहले जो दौलत खान है, इसने दौलत खान ने क्या कर दिया, शुरू में इसको इन्वाइट कर दिया, पर क्या हुआ, बाबर ने क्या कर दिया, लाहौर को कैप्चर कर लिया।
पर उस टाइम दौलत खान को पता चल गया कि बाबर बाबर है, बाबर हम छोटा मोटा समय गली का गुंडा नहीं है, बाबर बहुत बड़ा विलन है। हम अगर इब्राहिम लोदी को हराने के लिए बाबर को बुला रहे हैं तो चलो इब्राहिम लोदी हमारा उससे बनती नहीं, पर एटलीस्ट हम गवर्नर भी तो है पंजाब के इब्राहिम लोदी के कार्यकाल में। अगर बाबर कर यहाँ पे वार कर देता है और बाबर दिल्ली को जीत ले, इब्राहिम लोदी को हरा देता है, तो हमारा गवर्नर पद भी जाएगा और हमें भी टपका देगा। ये इसके खोपड़ी में बहुत लेट बात उतर गई, किसके? दौलत खान के। इसलिए 1524 में इसने बाबर के खिलाफ रिट्रीट कर दिया, समझ गए। और नवंबर 1525 में बाबर ने इंडस को क्रॉस किया और ही attack and occupied the Punjab and become the master of Punjab. इसने फिर इसको हरा दिया दौलत खान को। मतलब जिसने इसको आइडिया दी थी तुम बाबर को हराओ, इंडिया में कब्जा कर लो, बाद में इसको पता चल गया कि ये बाबर को तो हरा देगा पर ये मुझे भी मार देगा, इसके लिए इसने यहाँ इसके खिलाफ चला गया दौलत खान जो गवर्नर था पंजाब का। पर बाबर ने फिर मास्टर ऑफ पंजाब बन गया, इसको हरा दिया 1525 में और पंजाब का ये मास्टर बन गया। 21 अप्रैल पंद्रह सौ, मतलब 1526 बाबर ने इब्राहिम लोदी को हरा दिया फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत में और ये क्विकली ये दिल्ली में आ गया। डिस्पाइट ऑफ वास्ट एंड क्या supreme troops of Ibrahim Lodi, उसके पास बहुत ट्रूप्स थे, काफ़ी मतलब लोग थे बहुत ज़्यादा, उसके पास सुपीरियर मतलब समझ रहे सुपीरियरिटी थी उसके पास, टेक्निक्स थी, हाथी थे, सब कुछ था, फिर भी ये हार गया बैटल में क्योंकि बाबर की स्ट्रैटेजी और यूज़ ऑफ आर्टिलरी। बाबर के पास एक ही चीज़ थी, प्लानिंग और स्ट्रैटेजी। बाबर ने एकदम स्ट्रैटेजी यूज़ करके इसको हराया था। फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत जो था वो mark foundation of Mughal domination in India. First battle Panipat में बाबर ने इब्राहिम लोदी को हरा दिया और यहाँ पे मुगल का मतलब आधिपत्य स्टार्ट हो गया। उसने दिल्ली को कनकर कर दिया और उसका जो बेटा था हुमायूं, इसको बोल दिया आगरा को सीज कर ली। आगरा में उसकी उनकी उस टाइम पे कैपिटल थी। आगरा को सीज करने के लिए दिल्ली सल्तनत की इन्होंने यहाँ पे इसको भेज दिया, किसको? हुमायूं को। हुमायूं कौन था? अकबर का बाप और बाबर का बेटा। और उस तरीके से बाबर ने जैसे ही उसने दिल्ली आगरा को सीज कर दिया उसके बेटे ने, और बाबर दिल्ली में उस गद्दी पे जाके बैठा और उससे उस टाइम बाबर बोला अपन ही भगवान है। बाबर बोला आज से I am the emperor of Hindustan, और बोला ये दिल्ली सल्तनत का झंडा वंडा उखाड़ के फेंक दो, आज से नई यहाँ पे सल्तनत आ रही है, वो है मुगल एम्पायर। और 1526 में इस तरीके से बाबर ने फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत में इब्राहिम लोदी को हरा के यहाँ पे मुगल एम्पायर स्टार्ट कर दिया था, समझ गए। वहाँ पे 10 लाख मेन थे, वहाँ पे कितने 1000 एलिफेंट थे, 10 लाख लोग थे और 1000 एलिफेंट थे। किसके पास? बाबर के, इब्राहिम लोदी के पास 10 लाख लोग और 1000 एलिफेंट। इसके पास कितने लोग थे पता है क्या? 1200 लोग थे बस। मतलब घंटा देखो अभी आप, 1200 लेके लेके इसने 10 लाख लोगों को हरा दिया था। उसने एक बात में क्या करते देखो, बाबर ने बहुत स्मार्ट था, बाबर ने ना यहाँ के मुस्लिम लोगों को भड़का दिया इब्राहिम लोदी के खिलाफ, तो उसने इंडिया के जो नोबल्स थे और मुस्लिम लोग थे वो भी इसको बाबर को ज्वाइन कर दिया। बाबर के पास सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ थी, इसको एक्सपीरियंस बहुत था, क्योंकि ग्यारह साल में राजा बन गया था, इसने इतनी लड़ाई हारी था, इसने कम से कम वहाँ तक आने तक बीस तीस लड़ाई हारा था। अब मैं हमने इसके इतने ज़्यादा History में नहीं जा रहे, पर अगर आप History में जाएंगे इसको, क्योंकि हमारे इसमें पॉइंट ऑफ व्यू में आता नहीं। ये पहले फरतना का राजा था, बाद में ये काबुल आया था, काबुल से पहले बाद में उसको निकाला गया, वापस फरतना गया, वापस फरतना का राजा बनाया, इसके चाचा ने उसको वापस वहाँ पे हरा दिया। तो इसको कम से कम पचास बार ये राजा बना था और पचास बार इससे गद्दी छीनी छीनी जा चुकी थी। तो इसको इतना एक्सपीरियंस आ चुका था, इसके पास बहुत ग्रेट पावर थी, समझ गए। उसके पास गन गन पाउडर गन पाउडर थी, देखो यहाँ पे वाटर पर मास्टर गनर्स थे इसके पास, उस्तम अली और मुस्तफ़ा, ये गन गन चलाते थे, समझ गए। उसके पास आर्चर्स थे, इसलिए इसने क्या कर दिया था, इसने स्ट्रेटेजी को यूज़ करके 10 लाख लोगों को ये 1200 लोगों ने हरा दिया था। कैसे हराया था ये एक्चुअली आपने एक बार एक मैं आपको लिंक भेजूंगा लगा तो डिस्क्रिप्शन में आप एक वीडियो देख लेना। ये राज्यसभा टीवी ने एक वीडियो बनाई, उसने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया एनिमेशन को यूज़ करके। इसने वो बैलगाड़ी वगैरह यूज़ करके इनको हराया था, समझ गए। और बाद में जैसे इनको हरा दिया, इसने बोला कि हम मैं दिल्ली में रहूँगा, और फिर इसने यहाँ पे अपना एम्पायर स्टार्ट कर दिया था। इस तरीके से बाबर ने फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत में इब्राहिम लोदी को हरा दिया और यहाँ पे दिल्ली में आ गया था। उसके बाद दूसरी लड़ाई इसने लड़ी थी बैटल ऑफ क्या है, Khanwa, battle of Khanwa, battle of Khanwa. अब ये बैटल ऑफ खानवा क्या हुआ था, अब जैसे मैंने बताया था ये राणा संगा जो था ना, जब 1520 के आसपास, 1520 के आसपास जो दौलत खान था, जो पंजाब का गवर्नर था, समझ गए, पंजाब का गवर्नर था कौन, दौलत खान, जो कि इब्राहिम लोदी का, जो दिल्ली में सल्तनत, दिल्ली, दिल्ली का सुल्तान था इब्राहिम लोदी, उसने अपने चचेरे भाई को पंजाब का गवर्नर बना-, बनाया था। पर इब्राहिम लोदी और पंजाब का गवर्नर दौलत खान, इनका बिल्कुल नहीं बनता था। दौलत खान ने बाबर को बोला अफगानिस्तान वाले को कि तू आ, इसको हरा दी, समझ गए। बाद में दौलत खान को पता चल गया साला ये तो मुझे भी हरा देगा, इसलिए इसने रिवॉल्ट कर दिया इसके आगे। पर उस टाइम पे इधर राजस्थान में एक राजपूत था जिसका नाम था राणा संगा। राणा संगा ने बोला बाबर भाई आप आ जाओ, आप इब्राहिम लोदी को हरा दो, मैं भी आपको सपोर्ट कर दूंगा। पर जब राणा संगा को पता चला कि बाबर हाई लेवल विलन है, ये छोटा मोटा नहीं है, हमें भी हरा देगा, तो इसने उसको हेल्प ही नहीं की। जब बैटल ऑफ पानीपत चल रहा था ना, तो रा-, राणा संगा ने बाबर को हेल्प नहीं की। तो बाद में जब बाबर ने दिल्ली कैप्चर कर ली, तो बाबर ने बोला एक एक को मैं समझ रखा भाई का बाप का सबका बदला लेगा ये बाबर। तो बाबर ने क्या कर दिया, एक एक को समझ रखा, एक एक को पकड़ा। फिर उसने सबसे पहले इसको, इसके पास गया। बाबर ने राणा संगा को बोला कि भाई साहब तूने मुझे जब बोला था कि तुम आओ यहाँ पे अटैक करो, मैं तुम्हें हेल्प करता हूँ, तुमने मुझे हेल्प क्यों नहीं की? तुमने तो बोला था आ जाओ आप, मैं आपको हेल्प करता हूँ, तुमने मुझे हेल्प नहीं की, तो तू भी दोषी। तो ये जो रा, ये राणा संगा था, ये मेवाड़ का राजा था और गेट ग-, राजपूत वॉरियर्स था। तो 16 मार्च पंद्रह सौ छब्बीस सत्ताईस में राणा संगा को बाबर ने, बाबर, बाबर, बाबर ने इस पर बोला कि मैं तुझे तेरे पे अटैक करने वाला हूँ। तो राणा संगा था, उसके साथ साथ बाकी जो वहाँ के राजा थे, कौन सा, मालवर, अम्बेर, ग्वालियर, अजमेर, चंदेरी, ये सारे के सारे सुल्तान एक हो गए। इनको लगा कल आज इसकी बारी, कल हमारी भी आ सकती है, सब एक हो गए बाबर के खिलाफ। तो बाबर ने इन सबको हरा दिया था। बाबर ने इसको भी हरा दिया था राणा संगा इन बैटल ऑफ खानवा पंद्रह सौ सत्ताईस, पंद्रह सौ छब्बीस में इसने बैटल ऑफ पानीपत में इंडिया का सुल्तान बन गया और बारह सौ सत्ताईस में बैटल ऑफ खानवा ने सब के सब राजपूत इसको इसने सुला दिया था। और फिर उधर बाबर को टाइटल मिला था, क्या, गाजी। बाबर को टाइटल मिला था, क्या, गाजी टाइटल मिला था। इस तरीके से देखो यहाँ पे राणा संगा था, उसके पास सारे राजपूत रा-, राजा उसके साथ थे। उसके पास कितना है देखो, 20 लाख हो गया, दो लाख, दो लाख की आर्मी थी, 10 अफगान कैलवरी थी। बाबर ने क्या कर दिया, जिहाद का यूज़ किया, सारे मुस्लिम को मोटिवेट कर दिया, बोला ये राणा संगा ये समय राजपूत वजपूत तो हमारे मुस्लिम धर्म को खतरे में डाल लेंगे, ऐसा वैसा आप मुझे सारे सारे मुस्लिम ने इसको ज्वाइन कर दिया। इसके पास एक वापस बताया, मैं बता रहा हूँ आपको, इसके पास क्या थी स्ट्रैटेजी, इसने फिर इसको हरा दिया राणा संगा को बैटल ऑफ खानवा में। और फर्दर बाद में उसने ग्वालियर, धौलपुर, अलवर सारा सारा कैप्चर कर लिया और सबका सब मुगल एम्पायर में इसने ज्वाइन कर दिया। बाद, बाद में और एक बैटल हुई, battle of Chanderi. Battle of Chanderi किसके खिलाफ हुई, देखो यहाँ पे एक राजा था, क्या, चंदेरी का, चंदेरी को बाद पंद्रह सौ अट्ठाईस में बाबर ने कैप्चर कर लिया। राजपूत राजा था मेदिनी राय, राय, मेदिनी राय को उसने हरा दिया और उसने राजपूत, समझ रहे क्या, चंद, बैटल ऑफ चंदेरी में मेदिनी राय को हरा दिया और वो चंदेरी भी इसने उसको भी अपने कब्जे में ले लिया, उसको अपने मुगल एम्पायर में जला दिया। उस टाइम पे ऐसा बोला जाता है कि वहाँ पे जो वुमन थे उन्होंने जौहर परफॉर्म किया था, समझ गए। ऑन नाइन पंद्रह।
May six पंद्रह सौ twenty nine Babur met an ally Afghan alliance allied Afghan Afghan of Bihar and Bengal on the bank of Gora near the Patna and defeated, उनको भी हरा दिया था बाद में। देखो इस राजपूत राजा बाबर ने क्या कर दिया था पता है? चंदेरी जो है ना, ये लोग को पता चल गया, राजपूत लोग को, मिंदे राय को पता चल गया बाबर हमें हराने के लिए आने वाला है। पर इसका जो एम्पायर था ना वो इतना बड़ा था, मतलब ऊपर था बहुत, इस पे था, फोर्ट पे था, फोर्ट जो था उसका एक्चुअली वो माउंट मतलब बड़े वाले पहाड़ पे था। तो इन्होंने क्या कर दिया, एक बहुत बड़ा पत्थर था, पत्थर ही नीचे डाल दिया, तो ऊपर जाने के लिए रास्ता ही नहीं था। तो बाबर ने क्या कर दिया था पता है क्या, बाबर ने सब लोग को इतना खतरनाक इंस्पायर किया, उनको बोला एट एनी कॉस्ट हमें जीतना है, ये हमारी मुगल सल्तनत की समझ रहे क्या, मतलब इमेज इज्जत का सवाल है, इज्जत इज इक्वल टू मुगल सल्तनत is equal to Chanderi, battle of Chanderi. सबको इतना मोटिवेट किया, खुद इसने वो फावड़ा वावड़ा लिया, कोई उसकी बात नहीं मान रहा था, लोगों को लगा इतना बड़ा पहाड़ कौन काटेगा, इसने खुद फावड़ा लिया और पहाड़ काटने लगा। इसकी पूरी सेना ना, पूरी सेना ने रात में, एक रात में एक पूरा पहाड़ काट दिया था। और फिर उस जाके ऊपर गए थे और बैटल ऑफ चंदेरी हुई थी, सब उसको हरा दिया था। फिर इतना हाई लेवल खतरनाक था ये बाबर। आगे बैटल, बैटल बाबर अब घाघरा, घाघरा हुआ था। अब बाबर ने क्या कर दिया था, ये जो अफगान बंगाल के जो अफगान राजा थे उनको ना बैटल ऑफ गोधरा भी इसको बोला जाता है, ये जो बैटल ऑफ गोधरा भी बोला जाता है, वहाँ पे सुल्तान नुसरत शाह ऑफ बंगाल इसको हरा दिया बाबर ने। और बैटल ऑफ घाघरा हुई, घाघरा जो रिवर ना हमने देखा था ना, घाघरा रिवर जो ट्रिब्यूटरी गंगा की, वहाँ पे बिहार में यहाँ पे मतलब वहाँ पे बाबर ने यहाँ पे युद्ध लड़ा था बैटल ऑफ कौन सा घाघरा, और यहाँ पे जो अफगान रूलर थे उनको हरा दिया और वो बिहार को भी अपने एम्पायर में इसने मिला दिया था। तो इस तरीके से हम बाबर का टोटल एस्टिमेट देखते हैं कि बाबर किस टाइप का आदमी था। देखो यहाँ पे बाबर एक स्किल्ड आदमी था, एक्सपीरियंस आदमी था और रिस्पेक्टेड पॉलिटिकल लीडर ऑफ और फिगर, मतलब फिगर था वो बाबर के बारे में। और बाबर ना इमिनेंट स्कॉलर था इन अरबिक एंड पर्शियन, मतलब एक स्कॉलर भी था, पढ़ा लिखा था, अरबियन पढ़ता था, मतलब पढ़ता था वो, पर्शियन भी पढ़ा था। इसकी मदर जो थी ना वो चंताई तुर्क की थी, मतलब चंगेज़ खान के उस उधर की थी। बाबर एक स्टेटमेंट भी था। बाबर ने आपकी अपनी खुद की सारी सारी जो चीज़ें ना वो तुजुक ए बाबरीन इस तुर्की लैंग्वेज में इसने अपने बारे में सब कुछ सब लिखा था। अब बाबर की सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या पता है क्या, बाबर ना बहुत ऑनेस्ट था। बाबर ने ना मतलब मैंने जैसे बताया आपको, ये सबसे पहले क्या था, फरताना का राजा था, इसके ये बा, इस, इसका बाप मर गया, ग्यारह साल में राजा बन गया, पर बाद में एक साल में इसके चाचा ने इसको उससे सत्ता हथिया ली, बाद में फिर इसने वापस स्ट्रगल की, वापस हत्या ली, वापस किसी और ने हत्या ली, फिर वहाँ से निकाला गया, अफगानिस्तान में आया, उधर काबुल का राजा बन गया, वापस किसने हरा दिया, ऐसे कम से कम बीस तीस बार राजा बना था और उसको निकाल दिया गया था। तो बाबर ने एकदम ऑनेस्टली बताया था कि ही frankly confess his own failure without suppressing any fact. मतलब क्या होता है, जैसे अलाउद्दीन खिलजी टाइप के लोग थे ना, ये अपने बारे में अच्छी अच्छी बड़ाई मतलब चीज़ें लिख के रखते थे History में, पर बाबर इकलौता अब तक पूरी History में ऐसा आदमी था जिसने अपने जो सारी सारे फेलियर थे किसी को पता भी नहीं थी यहाँ पे इंडिया में, इसने खुद बोला था, बताया था कि मैंने इतनी गलतियाँ की, इतने फेलियर किए, यहाँ से मैं सिखाऊँ। तो ये चीज़ काबिल तारीफ है कि बाबर ने अपनी फेलियर के बारे में बताया था। समझ गए आप, समझ रहे हैं। और इसके टाइम इसने ना इंडिया का जो ओरिजिनल चीज़ है ना सारी सारी अपने किताब में ये जो तुर्किज्म तुर्क तुजुक ए बाबरीन थी, तुर्किश लैंग्वेज में इसने अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी थी, उसकी मेमोरीज इसमें सारी सारी चीज़ें लिखी थी। बाबा बाबर जो था वो नेचुरलिस्ट था, मतलब क्या वो एनवायरनमेंट का मतलब ये करता था, ये फ्लोरा और फोना जो था इंडिया का इसको भी इसने डिस्क्राइब किया था, मतलब ये एनवायरनमेंट प्रिय बंदा था ये, अच्छा मतलब इसको एनवायरनमेंट से प्यार लगा था। बाद में क्या हुआ था, ट्वेंटी सिक्स दिसंबर उन्नीस पंद्रह सौ तीस, पंद्रह सौ छब्बीस में बाबर ने इंडिया में आया। बाबर ने यहाँ पर जो इंडिया का जो राजा था, पूरा इंडिया का, इंडिया मतलब देखो कितना बड़ा देश है, और अफगानिस्तान एक चुल्लू भर देश, समझ रहे अफगानिस्तान मतलब मराठवाड़ा, वैजापुर, इनके कंटेक्स्ट ऑफ महाराष्ट्र, समझ गए। वहाँ से यहाँ पे आया बाबर। यहाँ पे यहाँ का जो राजा था दस हज़ार लोग लेके आया। इधर का जो राजा था उसके पास बारह लाख की मतलब आर्मी थी, दस बारह दस हज़ार नहीं बारह सौ लोग लेके आया था, बारह सौ लोग लेके आया। यहाँ के दस बारह लाख लोग को की आर्मी वाले राजा को हरा दिया इब्राहिम लोदी को। यहाँ का सल्तन मतलब दिल्ली का सुल्तान बन गया बाबर। बाद में बैटल ऑफ चंदवर वो तो पाँच ऊपर उनतीस तक, पंद्रह सौ छब्बीस लेकर उनतीस तक तीन चार और लड़ाई लड़ी, आधे हिंदुस्तान के कब्जे अपने कब्जे में कर लिया। यहाँ पे मुगल एम्पायर का स्टार्ट किया, अब पंद्रह पंद्रह सौ तीस में बाबर मर गया। मतलब पाँच साल में बाबर ने एक अफगानिस्तान, काबुल, काबुल पता है क्या वहाँ पे क्या है, वहाँ पे पानी नहीं लोगों को पीने को। काबुल का एक छोटा सा राजा इंडिया में आता है और आधे हिंदुस्तान को अपने कब्जे में कर लेता है, समझ गए। मतलब क्यों? क्योंकि उसके पास एक्सपीरियंस स्किल इतना था, बंदे नहीं थे, कुछ भी नहीं था उसके पास, बस दिमाग, समझ रहे क्या, दिमाग था। तो इसने फिर यहाँ पे आके पंद्रह सौ मतलब छब्बीस दिसंबर पंद्रह सौ तीस में बाबर मर गया था आगरा में, चालीस साल में। तो उसको बाद पहले तो आगरा लेके आगरा लेके गए थे, फिर आगरा से उसको काबुल लेके गए और उसको वहाँ पे दफना दिया था, समझ गए। तो इस तरीके से आज का जो हमारा लेक्चर था उसमें हमने बाबर के बारे में पूरा एकदम डिटेल में देख लिया, समझ गए आप। तो इस तरीके से हम ये जो हमारा आज का लेक्चर था रिवीजन का, देखो Polity अभी ऑलमोस्ट अभी एक घंटा कंप्लीट हो चुका है हमारा जो History और Geography में, क्योंकि History का Geography का आज बहुत टॉपिक था सैलिनिटी, वो लगभग हमने बीस पच्चीस मिनट का वो हो गया है और ये भी पच्चीस मिनट का हो गया है। अब जो अगर Polity की रिवीजन करेंगे तो वीडियो लंबी हो जाएंगी, इससे अच्छा हम कल संडे ना, कल हम जो आज की और आज की जो Polity की रिवीजन है वो कल देखेंगे, समझ गए। तो आज का जो लेक्चर है उसमें बस History और Geography का हम रिवीजन करते हैं। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। Thank you so much and enjoy.